नमस्कार फोर साइट्स टीवी में आपका स्वागत है दिल्ली के मुख्या मंत्री पद से स्तीफा देने के बाद अर्विन केजरिवाल उन्हें मिलने वाली सारी सुईधाओं को छोड़ देंगे केजरिवाल सरकारी आवास को कुछ हफते में खाली करेंगे आप सांसर संजय सिग ने कहा कि वो कुछ हफते में सरकारी आवास को खाली कर देंगे मुख्यमंत्री के तौर पर अर्विंद केजरिवाल को बहुत सी सुईधाय मिली हुई है लेकिन इस्तीफा देते ही उन्होंने कहा कि सारी सरकारी सुईधायें छोड़ दूगा मुख्यमंत्री के तौर पर बहुत सारी सुईधायें मिलती है इस्तीफे के बाद अर्विंद केजरिवाल ने सुईधायें छोड़ दूगा छोड़ने की बात कही है उन्होंने कहा कि अर्विंद केजरिवाल के इस्तीफे से दिल्ली की जनता गुस्से में है लोग सवाल कर रहे हैं कि उन्हें इस्तीफा देने की क्या जरूरत थी संजा सिंग ने कहा कि बीजेपी दो साल से अरविंद केजरिवाल को बदनाम करने की कोशिश कर रही है बीजेपी ने अरविंद केजरिवाल को भ्रष्टाचारी कहा और उनकी इमानदारी पर सवाल उठाए कोई मोटी चमडी वाला नेता होता तो कुर्सी से चिपका होता उन्होंने आगे कहा कि जिस मामले में जमानत मिलना नमुम्किन होता है उसमें अर्विन केजरिवाल को सुप्रीम कोट ने जमानत दी है आमादी पार्टी की नेता आतिशी को दिल्ली का मुख्यमंत्री चुना गया है मंगलवार को पार्टी की विधायक दल की मीटिंग में आतिशी को सीम बनाने का फैसला लिया गया अब दिल्ली के मौजूदा मुख्यमंतरी अर्विन केज़रीवाल को इस्तिफा देना होगा और उन्हें सरकारी CM हाउस खाली करना होगा मुख्यमंतरी चुने जाने के बाद आदशी ने प्रेस कॉनफरेंस करते हुए का अर्विन केजरीवाल ने मुझ पर भरोसा किया खास खाबरों में बने आने के लिए देखते रहिए फोर साइट्स टीम